आज हम बना रहे हैं lemon papper chicken. खट्टा का नाम सुनते ही अगर आपके ज़ुबान में भी पानी आ जाते हैं तो ये रेसिपी ख़ास आपके लिए। Lemon papper chicken बनाना इतना आसान है, आपको मज़ा आ जाएँगे। और सबसे ख़ास बात, lemon papper chicken अगर घर पे गेस्ट आ रहा है, अब बना के उनको खिलाओ, एकदम खुश हो जाएँगे सारे मेहमान और आपका तारीफ़ करेंगे। दूसरी बात, अगर आप जिम करने वाले हो, बॉडी बिल्डर हो, तो ये रेसिपी आप भी खा सकते हो छोट। तो चलिए आज के lemon papper chicken बनाना शुरू करते हैं। मुझे इतना भरोसा है कि आप इसे देखने के बाद ज़रूर से बनाना चाहेंगे। तो hello everyone, welcome to love kitchen. यहाँ पे हमने आधा किलो चिकन लिया है। चिकन का कोई भी पीस आप ले सकते हो, जो पीस आपका खाना पसंद हो। इसमें सॉलिड पीस यानी कि बोनलेस पीस आप ले सकते हो, क्योंकि इसमें लेमन जाएँगे ना तो वो बोनलेस पीस यानी कि सॉलिड पीस भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो जो बड़े बड़े पीसेस है यानी कि ये जो लेग पीस है तो उसे हम थोड़ा सा कट लगा लेंगे, जिससे कि अंदर तक पूरे स्वाद जा सके जो लेमन का टेस्ट है। ये देखिए आज हमारे पास लेमन है, मुझे नहीं पता इसे कौन सा नींबू कहते हैं, ये बहुत बड़ा है, बहुत खट्टा है और आप रस देख रहे हो कितना ज़्यादा है। तो मैंने चार बड़े चम्मच जितना नींबू के रस डाला है, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। इस तरीके से मैरिनेट करके आप छोड़ सकते हो, चाहे तो पूरा मसाले मिलाने के बाद। काली मिर्च के पाउडर यहाँ पे तीन छोटे चम्मच डाल दिया है, तीखा अपने स्वाद अनुसार लीजिए। चार चम्मच हमने ले लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। एक बोल में ले लिया है 200 ग्राम जितना दही। इस दही को हमें अच्छे से फेंट लेना है, बिना फेंटे बिल्कुल भी मत डालिएगा। अच्छे से फेंट के एकदम अच्छे से प्यूरी जैसे तैयार कर लिया है। अब जो हम मैरिनेट करेंगे चिकन को उसके अंदर डालेंगे। अब डालेंगे इसमें दो छोटे चम्मच जीरा पाउडर। मसाले में बस जो मेन जाएँगे वो इतना ही जाएँगे। Lemon papper chicken में प्याज बिल्कुल नहीं डालना होता है। इस तरीके से मिक्स्ड करेंगे, बस इसमें और कुछ करना नहीं है, मैरिनेट कर लेना है। इसमें मेन आपको एक बात बताऊं, मैरिनेट करने के बाद आप 10 से 15 मिनट से लेके आधा घंटा तक छोड़ सकते हो, ये इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद आप मैरिनेट करने के बाद तीन घंटा, चार घंटा, छः घंटा भी आप रख सकते हो फ्रीज में, लेकिन 10 से 15 मिनट रखना ज़रूरी हो जाता है। इसीलिए देखिए लेमन में एसिड है, वो एसिड जब प्रोटीन यानी कि चिकन के अंदर जो प्रोटीन है उस प्रोटीन को सॉफ्ट कर देते हैं, और जो नमक हमने डाला है, नमक और नींबू मिक्स्ड होके चिकन के अंदर जूसीनेस को बढ़ा देते हैं। तो चलिए करीब पंद्रह मिनट के लिए हमने छोड़ दिया था, टाइम है तो ज़रूर से आधा घंटा के लिए छोड़ सकते हो। एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डाल दिया है, चार से पाँच कुटी हुई काली मिर्च डाल दिया है, तेज पत्ती दो तोड़ के डाला है, दालचीनी के टुकड़ा भी मैंने इस तरीके से तोड़ दिया है।
एक छोटा सा टुकड़ा जावित्री का डाला है और यहाँ पे देखिए बड़ी वाली जो इलायची है, जिसे काली इलायची भी कहते हैं, इसका आधा हमने तोड़ लिया है। इसके अंदर के जो बीज है, उस बीज को हम निकालेंगे और थोड़ा सा कूट लेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा दरदरा टाइप का हमने कूट के डाल दिया है। बस ये जाएंगे हमारे तड़का में, एक बार मिला देंगे। अदरक के लच्छे हम डालेंगे, यानी कि इस तरीके से लंबे लंबे टुकड़ों में कटी हुई अदरक डाला है। लहसुन, तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच हमने लहसुन इस तरीके से टुकड़ों में काट लिया है, बारीक बारीक भी काट सकते हो। हरी मिर्च डाल दिया है चार से पाँच बीज में कटी हुई। इस टाइम हमें फ्लेम को बिल्कुल हाई कर देना है, जिससे कि ये सुनहरा कलर आ जाए। जैसे ही कलर चेंज हो चुके हैं, इस टाइम मैरिनेट किया हुआ चिकन को हम डालेंगे। तेल यहाँ पे आप बिल्कुल भी ना डाल के भी बना सकते हो, थोड़ा सा एक से डेढ़ चम्मच भी तेल डाल के बना सकते हो। जो भी अपने खाने में तेल को स्किप करते हो, यानी कि बिना तेल के आप खाना खाते हो, तो ये रेसिपी खास आपके लिए। इस तरीके से आप पनीर के डिशेस भी बना सकते हो, कोई और भी जैसे छोला हुआ, चना हुआ, वो सब भी बना सकते हो। तो अगर आप वेजिटेरियन हो तो आप इस तरीके से पनीर ट्राई करके देखना, बहुत गजब का टेस्ट लगते हैं। देखिए चिकन अच्छे से मैरिनेट होने के बाद ना कितना सारा उसमें से पानी निकला है और दही भी हमारा थोड़ा सा लिक्विड ही था, तो इसमें थोड़े से आपको पानी नज़र आएंगे। इस पानी से ही चिकन अच्छे से कुक होने लगेंगे। तो अब कुक करते हुए करीब पाँच मिनट जितना हो चुके हैं। इस टाइम हम आधा लीटर जितना पानी डाल देंगे, जिससे कि चिकन बिल्कुल अंदर से भी पक जाए। तो देखिए अच्छे से हम मिला देंगे। इस टाइम फ्लेम को हमने हाई पे रखा है। कुछ देर जैसे ही इसमें उबाल आ चुके हैं, अब ढक्कन को बंद कर देंगे और ढकते हुए पकाएंगे। अब कुछ देर तक और कुक होने के बाद चिकन थोड़ा सा कुक हो चुके हैं, ग्रेवी भी थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लगा है। इस टाइम हम डालेंगे थोड़े से कटे हुए लेमन ग्रास। ये लेमन ग्रास के जो पत्ती है ना, इससे नींबू के खुशबू आते हैं, जिससे चाय वगैरह बनाए जाते हैं। और साथ में कटी हुई धनिया के पत्ती भी डाला है। फ्रेंड्स अगर लेमन ग्रास ना हो आप स्किप कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास है तो इसे ज़रूर से डालिए। मिला दिया है। अब मिला देने के बाद फिर से ढक देंगे। अगर आप थोड़े से जूसी टाइप के खाना चाहते हो, सूप टाइप का, तो इस टाइम आप ऑफ कर सकते हो। तो ये थोड़ा सा सूपी टाइप के रहेंगे। लेकिन नॉर्मली जो lemon papper chicken है ना, वो बिल्कुल सूखा ही खाए जाते हैं, तभी अच्छा लगता है। अभी इस टाइम आप देख रहे हो तेल छोड़ चुका है।
तो थोड़ा सा हमें गाढ़ापन और कर लेना है। अब इसमें थोड़े से लास्ट में धनिया के पत्ती हम और डाल देंगे और एक चम्मच हमने यहाँ पे डाला है मैदा। जी हाँ, बड़े चम्मच का एक चम्मच मैदा में थोड़ा सा मैंने पानी डाला है, मिला के वो वाला घोल हमने यहाँ पे डाल दिया है। Lemon chicken को थोड़ा सा थिकनेस देने के लिए इसमें एरारोट या फिर कॉर्न के जो फ्लोर है, कॉर्न फ्लोर वो दिया जाता है। लेकिन इस तरीके से मैदा डाल के देखिए, ये मेरा ट्रिक है, ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है। इस तरीके से आप बना के देखिएगा। मैदा वाला घोल डालने के बाद सिर्फ एक मिनट टाइम देख के पकाना है, उससे ज़्यादा पकाना नहीं है। मैंने अक्सर देखा है कि कॉर्न फ्लोर डालने से या फिर एरारोट डालने से ना वो थोड़े से जैसे चिपचिपे टाइप के होते हैं, मुझे वो इस Lemon chicken में नहीं चाहिए था, इसलिए मैंने मैदा वाला घोल डाला है। बस गर्मा गर्म इस तरीके से परोस दीजिए, बिल्कुल कंप्लीट है हमारा रेसिपी। इसे गार्निश करने के लिए हम थोड़े से काली मिर्च के पाउडर, कुटी हुई काली मिर्च हमने यहाँ पे लिया है, ब्लैक पेपर के थोड़े से पाउडर लिया है, लेमन जूस ऊपर से ज़रूर डालिए। लेमन के जूस हमने एक से डेढ़ चम्मच जितना ऊपर से डाल दिया है। धनिया के पत्ती डालेंगे खूब सारा, लेमन के पीसेस से गार्निश कर लीजिए बस। अगर पिज़्ज़ा सीजनिंग डालना चाहते हो तो थोड़ा सा पिज़्ज़ा के जो हर्ब्स है, जो सीजनिंग है, वो भी आप ऊपर से थोड़ा सा छिड़क सकते हो गार्निश करने के लिए। इतना कम समय के अंदर आप खुद भी बना सकते हो। आप रेस्तोरां जैसे ये जो Lemon chicken आप बाहर से खाएंगे काफ़ी महंगा भी पड़ता है। आप अपने हाथों से बनाइए, खाइए और इन्जॉय करिए। Lemon papper chicken जब भी मैं खाती हूँ ना, मेरे दिमाग में एक बात ज़रूर चलते हैं, आपने फॉलो किया होगा, बहुत टाइम ऐसा होता है हम सभी के साथ कि कुछ भी खाने का दिल नहीं कर रहे हैं, जैसे जुबान में स्वाद नहीं है, कुछ भी खाओ अच्छा ही नहीं लग रहा है, तब ये रेसिपी आप ट्राई ज़रूर करना, आपको मज़ा आ जाएंगे और आपकी ज़ुबान के स्वाद फिर से वापस आ जाएंगे। आज की हमारी बहुत ही soft juicy tasty lemon pepper chicken का रेसिपी आपको कैसा लगा है मुझे बताना कमेंट करके। अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना। Love kitchen के रेसिपीज अगर आप रोज़ाना देखना चाहते हो तो तुरंत कर लेना Love kitchen चैनल को सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata bye bye, take care.